नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तो अभी हम लोग देखने जा रहे हैं बी एसेफ सीमा सुरच्छा बल का जो ऑनलाइन फॉर्म आया है एसाई और कॉंस्टेबल पदो के लिए उस फॉर्म को हमें कैसे भरना है दोस्तो इस वीडियो के मादेम से हम आपको पूरी जनकारी देंगे स्टेब बाइ स्टेब ताकि इस फॉर्म को आपको भरने में कोई परिशानी ना हो तो दोस्तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं अपने नए दोस्तों से कहना चाहूंगा जो लोग इस चैनल पे नए आये हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे वीडियो को लाइक और सेर कर दीजे ताकि लेटेस अबडेट आपको मिलता रहे तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है वहाँ पे आप लोग क्लिक कीजेगा तो आप लोग роडरेक्ट हो जाएगा इस साइट पे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है बियसेफ सीमा सुरक्षाबल और यहाँ पे आप देख सकते हैं फोर्म को जो भरना है उसको जो है कैसे कैसे स्टेप में भरना है वो आपको जनकारी 20 सेड में दिया हुआ है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है परसनल इंफॉर्मेशन परसनल इंफॉर्मेशन में यहाँ देख सकते हैं लिखा हुआ है प्रत्यासी का नाम Candidate's Name यहाँ पे आपको अपना नाम को लिख लेना है उसके बाद आपको अपना मोबाइल नमबर लिख लेना है मोबाइल नमबर लिखने के बाद आपको अपना इमेल आइडी को लिख लेना है तो दोस्तो अपना नाम आपका mobile number और आपका email id लिखने के बाद नीचे दिया हुआ generate OTP वहाँ पे आपको कर लेना है click generate OTP पे click करके आपको अपना OTP लिखके submit कर देना है उसके बाद दोस्तो आपको क्या करना है identity detail को भरना है तो दोस्तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा identity type यहाँ पे आप identity type में आप लोग जो भी identity देना चाहते हैं उसको यहाँ पे select कर लिजे और उसका जो certificate number है उसको यहाँ पे आपको लिखना है उसको लिखने के बाद दोस्तो दिया हुआ है additional information additional information में देख सकते हैं दोस्तो यहाँ पे आपको लिखना है date of birth date of birth लिखने के बाद आपको लिखना है age और age लिखने के बाद आपको लिखना है nationality nationality लिखने के बाद दोस्तो नीचे दिया हुआ है father name father name में आपको अपना पिता जी का नाम लिख लेना है पिता जी का नाम लिखने का बाद दिया हुआ है mother's name में आपको अपना माता जी का नाम लिख लेना है उसके बाद दोस्तों पूछ रहा है permanent identification mark on body सरीर पर स्थाई पहचान नचीन उसको आपको यहाँ पे लिख लेना है उसके बाद दोस्तों आपसे पूछ रहा है gender, gender में आप लोग अपने अनुसार चैन कर लिजे उसके बाद दोस्तों आपसे पूछ रहा है marital status, विवाहित, city अगर आप विवाहित हैं तो विवाहित चैन कर लिजे अन्य था आप और विवाहित को चैन कर लिजे दोस्तों उसके बाद दिया हुआ है category reservation यहाँ पे आपको करना है आपको अपना धरम का चैन यहाँ पे आपको अपना धरम का चैन करने के बाद आपसे पूछ रहा है category किस सेनी में आप आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपना select कर लेना है category उसके बाद आपसे पूछ रहा है do you belong non creamy layer अगर आप non creamy layer में आते हैं तो yes कर दीजे ने था आप no कर दीजे दोस्तों उसके बाद आपसे पूछ रहा है valid up to आपका जो category certificate है कब तक valid है उसको लिखना है certificate number जो है आपका उसको लिखना है जाती प्रमान पत्र खा उसके बाद दोस्तों आपसे पूछ रहा है certificate issuing state कौन सा राज से आप हैं जहां से आपको यह certificate मिला है उसको यहाँ पे chain कर लेना है chain करने के बाद दोस्तों दिया हुए certificate issuing district प्रमान पत्र जारी करने वाले जीला का नाम यहाँ पे आपको उस जीला का नाम को chain कर लेना है जीला का नाम chain करने के बाद दोस्तों यहाँ पे दिया हुए certificate issuing authority किस प्रमान पत्र को किसके द्वारा जारी किया गया है उसको यहां पे चैन कर लेना है दोस्तों उसके बाद आपसे पूछ रहा है certificate issuing date को भी यह certificate आपको issue हुआ था उसके बाद दोस्तों निची आएगा निचे दिया हुआ sub category reservation यहां पे आपको लिखा हुआ है क्या आपको विक लांगता है अगर आप ph candidate हैं तो yes करके अपना सारा जनकारी को दे दिजिए अन्य था आप no कर दिजिए दोस्तों आपसे पूछ रहा है क्या आप भूत पूर्व सैनिक हैं अगर आप हैं तो यहां पे टिक कर यस कर दिज अन्य था आप no कर दिजिए दोस्तों उसके बाद आपसे पूछ रहा है विभागी है अगर आप यह देंगे तो यह आपको जनकारी देना होगा और उसके बाद नीचे देख सकते हैं दोस्तों दिया हुआ है save and next का बटन दोस्तों save and next के बटन पे हमें कर लेना है क्लिक वह आपको अपना पिन कोड को लिख लेना है उसके बाद दोस्तों दिया हुआ है राज केंद्री ये सासित प्रदेश आपको यहाँ पे चैन कर लेना है उसके बाद दोस्तों दिया हुआ है जिला जिला को आपको अपना जिला को चैन कर लेना है उसके बाद दोस्तों दिया हुआ correspondence address correspondence address में लिखा हुआ है कि same as permanent address यहाँ पे आपको कर देना है टीक यहाँ पे टीक किजगा तो जो आपका address permanent address में वही same to same यहाँ भरा जाएगा अन्य था आपको एके करके फिर से वैसे ही भरना है भरने के बाद दोस्तों नीचे आईएगा नीचे दिया हुआ है save and next का बटन save and next के बटन पर आपको क्लिक कर देना है save and next के बटन पर आप क्लिक किजगा यहाँ पर आ जाएगा आपके सामने other detail इसमें आपसे पूछ रहा है क्या आपके पास ncc प्रमान पत्र है अगर आपके पास ncc प्रमान पत्र है तो आप yes कर दिजिए अनिथा आप no कर दिजिए दोस्तों उसके बाद आपसे पूछ रहा है ncc a प्रमान पत्र ncc b प्रमान पत्र ncc c प्रमानपत्र अगर आपके पास है तो आप यहां पे chain कर सकते हैं अनिधा आप no पे click कर दीजिये दोस्तों उसके बाद आपसे पूछ रहा है यहां पे हम लोग देख सकते हैं लिखा हुआ physical standard यहां पे physical standard में आपको अपना height को बताना है centimeter में कितना आपका height है height को यहाँ पे आपको बता देना है height बताने के बाद दोस्तों आपसे पुछ रहा है chest केवल male only छाती केवल पूरसो का तो दोस्तों अगर आप पूरस जाती से belong करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपना छाती का नापी centimeter में देना है तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग लिख लिजे दोस्तों उसके बाद दिया हुआ weight में आपको अपना वाजन को यहाँ पे लिख लेना है वाजन लिखने के बाद दोस्तों नीचे आएगा नीचे दिया हुआ qualification detail qualification detail में दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं दिखा हुआ योगता का प्रकार दोस्तों यहाँ पे आप लोग अपना 10th 12th graduation जो भी आप किया है total आप लोग को select कर लेना है दोस्तों ऐसे ही करके पहले हम select करते हैं sse metric high school का उसके बाद दोस्तों आपको दिया हुआ certificate number आपको अपने result पे लिखा हुआ certificate number को देख के आपको यहाँ पे लिख लेना है दोस्तों उसके बाद दिया हुआ है यहर में आपको अपना वर्स को चैन कर लेना है किस वर्स आप अपना मेटरिक का एक्जाम दिये थे हैं दोस्तों उसके बाद आपसे पूछ रहा है राज यह राज में आपको अपना राज को चैन कर लेना है फिर उसके बाद आपसे पूछ रहा है, बोर्ड या विस्विधियाल है, किस बोर्ड या इन्वर्सिटी से आप पास किये थे, उसको यहाँ पर चेन कर लेना है, चेन करने के बाद दूस्तों नीचे दिया हुआ है, एड का बटन, एड के बटन पर क्लिक करके, ऐसे करके दू भी add किये हैं वो सारा दिखाने लगेगा उसके बाद आपको कर लेना है next वाले बटन पे click दोस्तों next वाले बटन पे click किजेगा आपके सामने आ जाएगा यहां पे work experience work experience में आप से पूछ रहा है क्या आप सेवा रत हैं अगर आप सेवा रत हैं तो yes कर दीजे अन्य था आप no कर दीजे दोस्तों yes किजेगा तो और भी जनकारी देना होगा वो आप लोग अपने नुसार दे दीजे और उसके बाद दोस्तों आपको कर लेना है सेव वाले बटन पे क्लिक दोस्तों जैसे ही सेव वाले बटन पे क्लिक किजेगा यहां पे आप अपना जो है डीटेल को नीचे देख सकते हैं यहां पे आपका डीटेल दिखाने लगेगा उसके बाद आपको करना है सेव एन नेक्स्ट के बटन पे क्लिक दोस्तों सेव ए और उसके बाद दोस्तों आपको सिगनेचर को अपलोड करना है सिगनेचर का जो साइज है आपका 20 केवी से 50 केवी रहेगा उसके बाद आपको दोस्तों यहां पे 10 का मेट्रिक का हाइज स्कूल का सर्टिफिकेट को अपलोड करना है जो सर्टिफिकेट जो अपलोड करना है वो भी 30 केवी से 100 केवी के बीच में रहेगा और दोस्तों इसका सारा का फॉर्मेट जो है आपको जेपीजी जेपीई जी पीएंगी और पेडियो फॉर्मेट में ही होना चाहिए उसके बाद दोस्तों नीचे आईएगा नीचे देख सकते हैं लिखा हुआ है सेवें नेक्स् के सामने आजाएगा सेलेक्ट पोस्ट कि इस पोस्ट के लिए आप इस फॉर्म को बरना चाहते हैं उसको यहां पे आपको सेलेट करना है और सेलेट करने के बाद दोस्तों करना है सेवें नेक्स्ट के बटन पे क्लिक दोस्तों जैसे ही सेवें नेक्स्ट के बटन पे क्लिक किजेगा आपके सामने यहां पे देख सकते हैं लिखा हुआ है upload your qualification document upload experience document दोस्तों यह जो है इसका size 30 के भी से 100 के भी होना चाहिए और जो format है वो jpg, jpeg, png और pdf format में ही होना चाहिए है दोस्तों इसको upload कर लिजी upload और upload करने के बाद आपको करना है save and next वाले button पे click किजेगा यहां पे आजाएगा आपके सामने today's date यहां पे आपको आपका डेट को लिख लेना है फिर आपसे पूछ रहा है place किस स्थान से आप बार रहे हैं उसको यहां पे लिख लिजीए और दोस्तों दिया हुआ है center preference केंदर की ऐसार कि ट्राथमिक था है दोस्तों यहां पे आपको अपना अपने अनुसार स्विदा लेना है और चैयन करने के बाद दोस्तों नीचे दिया हुआ ratanakosuh देख सकते हैं उसके बाद दोस्तों दिया हो ऑठ payment gateway आपको यहां पे select कर लेना है select करने के बाद payment mode payment mode को आप लोगो select कर लेना है अपने अनुसार उसके बाद दोस्तों यहां पे देख सकते हैं लिखा हुआ है यहां पर gateway charges आपको सारा जो है बताएगा कि आपका card से कितना लगेगा net banking से कितना लगेगा UPI से कितना लगेगा और valid से कितना लगेगा यह यहाँ पे देख सकते हैं उसके बाद आपको कर लेना है I hereby declare that information furnished in my profile is true to the best of my knowledge यहाँ पे आपको कर लेना है टिक और टिक करने के बाद दोस्तों नीचे दिया हुआ है पे नाव का बटन तो दोस्तों पे नाव के बटन पे आप लोग क्लिक किजेगा यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है आपका card number आपका expiry date card holder का नाम और CVV यह सारा जनकारी को आपको भरके और नीचे remember card को आप लोग टिक कर सकते हैं आप करना है तो अनिधा आप इसे खाली छोड़ दिजे और pay वाले बटन पे आप लोग क्लिक किजेगा ऐसे करके आप लोग इस firm का जो payment को आप लोग complete कर लेंगे औ और आपको अपना इस firm को print out ले लेना है ताकि आपको future use के लिए आपको काम आ सके तो दोस्तों इस वीडियो के मादम से हम लोग ने देखा कि कैसे BSF सीमा सुरचाबल का जो online form आया था ASI और constable पदों के लिए उसको कैसे भरना है step by step इस वीडियो के मादम से हमने आपको ज अच्छा लगा हो तो इसे like कर दीजेगा हर एक दोस्तों के साथ share कर दीजेगा अगर आपको कोई doubt हो तो दोस्तों आप comment या mail के मादम से हमसे संपर कर सकते हैं और अगर आप इस channel पे नए हैं और channel को अभी तक subscribe नहीं किया है तो channel को subscribe और share करना न भूलिएगा धन्यवाद